Welcome back to Digital Techie जिसमें हम करते हैं सीधी बात नो बकवाज तो यहर आज हम बात करेंगे कि आप अपने Instagram प्रोफाइल पे बॉर्डर और वेरिफाइड टिक कैसे लगाए और ये चीज अभी सबसे ज़ादा YouTube और Google में सर्च हो रहा है अब इसमें पहले हम बात करेंगे कि इससे आपको फाइदा क्या होना है फिर हम बात करेंगे कि आप इसको कैसे लगा सकते हो इससे आप बेसिकली बहुत सारा Instagram पे फॉलोवर गेंड कर सकते हो और आप वो कैसे कर सकते हो उसके लिए मैंने वीडियो अल्रेडी बना दिया आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएगा आप उपर आई बटन में क्लिक करके वो वीडियो जलूर देखो एक बर आप अपने प्रोफाइल पे बॉर्डर और वेरिफाइड टिक वाला ये ट्रिक अपलाई कर दो फिर आप आई बटन पे जो वीडियो दिया हो है उसको देखो ताकि आप अपना Instagram पे फॉलोर इंक्रीज कर सको और इसका second फाइदा है कि आप इससे आपका profile picture जादा professional बना सकते हो so that आप जब किसी को message करो या जब आप किसी को follow request भेजो तो वहाँ पे आपका बहुत जादा chances हो कि वो request accept हो जाए और message में भी आपको जादा reply मिले है अब सीधा चलते है method पे अपना mobile निकालते हैं और यह चीज में पहले ही बता दूँ यह mobile से, laptop से, iPhone से, Android से हर जगह पे compatible है कोई app नहीं राउंडोड करना, कोई फुद्दू काम नहीं करना simply अपने browser खोलना है, website open करना है जो मैं process बताने जारू मैंने Instagram का new account बनाया है, जिसमें यह process मैं पूरा दिखाऊंगा आपको तो चलिए सिधा browser पे, so यहां मैंने अपना browser open कर दिया और यहां पे आपको type करना है unilink.us slash border यहां पे मेरा link already saved है, तो मैंने यहां पे click कर दिया यह link मैं description पे डाल दूँगा, आप वहां से भी click कर सकते हो यहां पे आपको देखो, बहुत सारा border मिल जाएगा, जो की आप अपने profile में लगाना चाहते हो तो यहां से कोई भी आप click कर लो, मैं click करता हूँ, यह बाला क्यूंकि dotted है और उपर फिर एक border अच्छा लग रहे है यह देखने में, तो आप के उपर है, यह आपका choice है, आप कैसा select करते हो अब यहां पे आता है, verified badge का button, जो की आप tick करोगे, तो आपके profile picture के साथ एक verified button आएगा और जो की आप नहीं करोगे, तो आपका एक normal border वाला picture download हो जाएगा यह दो चीज़ करने के बाद, तब सीधा select file करो, यहां पे आप click करो photo library, फिर आपका जहां पे भी photo होगा, आप उसको select कर दो और done कर दो, जैसे आप उसको done करोगे, यह loading दिखाएगा, फिर यह processing होगा, चलिए देखते हैं, यह process कैसे होता है जैसे ही आपका यह process हो जाएगा, आपके पास download now का button आ जाएगा, आप उसमें simply click करो और download करो अपना file आपका profile picture आ गया, इसको मैं कर लेता हूँ, save आप अपने android पे तो direct save हो जाता है, तो यह थोड़ सा iPhone का चोचला है, तो यहाँ पे जैसे ही मेरा profile picture save हो गया, मेरे gallery पे यह आ चुका है, अब मैं सीधा जाओंगा, Instagram पे, यह चलिए हम चलते हैं, Instagram पे, Instagram पे जाने के बाद, जा इसे में done करूंगा, देखो आप, यह suddenly देखा, आपने border भी आ गया, और इसमें verified button भी आ गया, अब इसका सबसे जादा फाइदा है, इसके बाद, अगर मैं किसी को follow request भीजता हूँ, तो बहुत जादा, चांसे से उसका accept होने का, मेरा Instagram पे follower कैसे gain हुआ इसके लिए, और इस subscribe कर दो यार, क्योंकि बहुत लोग मेरा video देख रहे हैं, और channel को subscribe नहीं कर रहे है, so I really request you guys, क्योंकि मुझे content बनाने में बहुत time रगता है, और अच्छा खासा research करना पड़ता है, इसके पहले, तो I request you कि आप मुझे subscribe कर दो, और अगर इस video को पसंदा है, तो एक बस like drop कर द